Hello everyone, welcome to our channel. एक टाइम था जब दुनिया में जो कार्ल मार्क्स थे, इनका वर्ग संघर्ष का सिद्धांत, क्रांति, सामाजिक रूपांतरण के सिद्धांतों का बहुत अधिक बोलबाला हो गया। जितने भी लोग थे वो सारे लोग मार्क्सवादी दृष्टिकोण से व्यवस्था को देखने लगे और ऐसा माना जाने लगा कि जो कुछ भी है समाज में, ये सारी व्यवस्था जो है ये पूरी शोषण पे आधारित है, तो इस व्यवस्था को ख़त्म होना चाहिए, नई व्यवस्था आनी चाहिए। तो जब ऐसी ऐसी चीज़ें होने लगी तो समाज में जो विघटन की प्रवृत्ति थी वो बहुत अधिक बढ़ने लगी। तो फिर इस चीज़ को कैसे कम किया जाए, इस चीज़ को कैसे रोका जाए, इस पे विचार करते हुए एक सोशोलॉजिस्ट आए जो कि अमेरिका के बहुत ही फेमस सोशोलॉजिस्ट थे। नेम था उनका टॉलकट पार्सन्स। ठीक है, टॉलकट पार्सन्स जो कि अमेरिकन सोशोलॉजिस्ट थे, बहुत ही फेमस सोशोलॉजिस्ट। इनके बारे में आज हम जानेंगे, इनकी क्या क्या थियरीज़ हैं, क्या क्या इन्होंने बोला है, उन सब के बारे में आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो ये जो टालकट पार्सन्स हैं, इनको माना जाता है संरचनात्मक प्रकार्यवादी। संरचनात्मक प्रकार्यवादी, ठीक है। पहले हमने क्या पढ़ा था? प्रकार्यवाद, फिर अब हम पढ़ रहे हैं संरचनात्मक प्रकार्यवाद। अब अगर आपको संरचनात्मक प्रकार्यवाद को ज़्यादा डिटेल में समझना है तो उसकी वीडियो मैंने बनाई है, उसका लिंक मैं आपको दे दूंगी, आप वो चीज़ देख लेना। अभी मैं यहाँ पे बहुत ही ब्रीफली समझा देती हूँ। तो संरचनात्मक प्रकार्यवाद, जो प्रकार्यवादी होते थे वो देखने की कोशिश करते थे कि ये क्या-क्या योगदान है, लेकिन जो संरचनात्मक प्रकार्यवादी थे ये देखते थे कि इकाइयों का क्या-क्या योगदान है, किस तरीके से ये व्यवस्था बनी हुई है। तो ये जो लोग थे ये क्षेत्र कार्य पे बहुत अधिक बल देते थे, फील्ड वर्क, मतलब जा जा के अध्ययन करो, अब जा के फील्ड में देखो कि क्या-क्या चीज़ें रियल में हो रही हैं, क्या वास्तविकता है। ठीक है, तो ये है संरचनात्मक प्रकार्यवादी, ये थे। तो जो पार्सन्स थे तो इनको आप कह सकते हो ये बीच में थे, ये समाज को भी मानते थे, ये व्यक्ति को भी मानते थे। तो दोनों के दृष्टिकोण से इन्होंने देखने की कोशिश करी और फिर इन्होंने बहुत ही फेमस सिद्धांत दिया, सामाजिक क्रिया सिद्धांत। क्रिया को इन्होंने मुख्य केंद्र बिंदु माना अपने सभी सिद्धांतों में और अपना सामाजिक क्रिया का सिद्धांत इन्होंने दिया। तो जैसे हमने वेबर में पढ़ा तो वेबर ने कहा था कि दो पर्सन होंगे तभी हम उस चीज़ को सामाजिक क्रिया कहेंगे, मतलब दो पर्सन हो प्लस वो अर्थपूर्ण ढंग से एक दूसरे से प्रभावित हो रहे हों, इंटरेक्शन कर रहे हों, तो उसको हम सामाजिक क्रिया कहेंगे। लेकिन पार्सन्स कहते हैं नहीं, ज़रूरी नहीं है कि दो पर्सन हो, कोई भी करता हो, यदि वो कार्य कर रहा है उसका कोई उद्देश्य है, अगर वो उद्देश्य को ध्यान में रख करके कार्य कर रहा है तो इसको हम सामाजिक क्रिया मानेंगे। जैसे अगर आप अकेले बैठ करके अपना गोल यानी पेपर को ध्यान में रखते हुए प्रिपरेशन कर रहे हो तो इसको भी हम सामाजिक क्रिया कहेंगे अकॉर्डिंग टू पार्सन्स। लेकिन अब वेबर होता तो वेबर इसको सामाजिक क्रिया नहीं मानता, क्योंकि आप अकेले वो काम कर रहे हो, किसी से कोई इंटरेक्शन नहीं है, तो वो सामाजिक क्रिया नहीं है। लेकिन पार्सन्स कहते हैं कि कोई भी गतिविधि हो, कोई भी करता हो, अगर उसमें उद्देश्य है, उसका कोई गोल निहित है, तो उद्देश्यपूर्ण हर एक गतिविधि को हम सामाजिक क्रिया कहेंगे। आप चाहे अकेले बैठ के पढ़ाई कर रहे हो, अकेले बैठ के साधना कर रहे हो ईश्वर प्राप्ति के लिए, या फिर आप अकेले कहीं ट्रैवल कर रहे हो कहीं पहुंचने के लिए, मतलब अगर आपका कोई गोल है, ठीक है, आपका कोई गोल है, गोल ओरिएंटेड एक्शन को इन्होंने सोशल एक्शन माना, ठीक। जितना भी जिन भी गोल होगा वो सारी गतिविधियां, क्योंकि आप उसमें अपनी ऊर्जा लगा रहे हो और गतिविधि कर रहे हो गोल को ध्यान में रखते हो, उद्देश्य को पाने के लिए, तो उसको हम सामाजिक क्रिया कहेंगे। तो इन्होंने तीन घटक माने सामाजिक क्रिया के, कौन कौन से? पहला तो हो गया भैया कर्ता, क्योंकि अगर कर्ता ही नहीं होगा तो क्रिया कहाँ से होगी। कर्ता माने कि जो व्यक्ति काम को कर रहा है, कोई भी काम अगर कोई व्यक्ति कर रहा है उसको कर्ता। तो पहला तो हो गया कर्ता। दूसरा घटक है उद्देश्य, कि क्रिया का कोई ना कोई गोल होना चाहिए, कोई ना कोई एम होना चाहिए। थर्ड चीज़ है उद्देश्य को पूरा करने के लिए आप एनर्जी लगाओ, उसमें गतिविधि करो। जब आप उसमें एनर्जी लगा रहे हो अपनी, तो फिर आप गतिविधि कर रहे हो, तो फिर उसको हम सामाजिक क्रिया कहेंगे। तो इसी आधार पर इन्होंने सामाजिक क्रिया के तीन कारक भी बताए कि जो सामाजिक क्रिया होती है तो उसके पीछे के कौन-कौन से कारक हैं जो कि इस चीज़ को करते हैं। तो पहला हो गया कर्ता, दूसरा हो गया परिस्थिति और तीसरा हो गया प्रेरणा। अब ये जो पार्सन्स थे तो इन्होंने प्रेरणा यानी कि मोटिवेशन को भी बहुत इंपॉर्टेंट माना। हर एक चीज़ के लिए इन्होंने मोटिवेशन, अब वो मोटिवेशन कहाँ से मिलता है, तो वो मोटिवेशन मिलता है हमें हमारे वैल्यूज से मिलता है, हमारे समाज से मिलता है, हमारे संस्कारों से मिलता है, हमारी शिक्षा व्यवस्था से मिलता है। मेनली इन्होंने माना कि जो हमारी शिक्षा व्यवस्था है ये व्यक्ति को मोटिवेशन देने का काम करती है। तो पार्सन्स के अकॉर्डिंग शिक्षा व्यवस्था का मुख्य कार्य क्या है, व्यक्ति को मोटिवेशन देना ताकि वो अपनी गतिविधियों को, अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए आगे बढ़े, उसको उद्देश्य को पूरा करने के लिए काम करे, ठीक। तो पहला बताया इन्होंने कर्ता, दूसरा बताया परिस्थिति। परिस्थिति मतलब कि जो सर्कुमस्टेंसेस हैं, किस परिस्थिति में वो काम हो रहा है, वो परिस्थिति भी बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी क्रिया को करने में। तो दूसरी चीज़ बताई इन्होंने परिस्थिति, और तीसरी चीज़ बताई मोटिवेशन की उस क्रिया के पीछे कौन-कौन सा मोटिवेशन काम कर रहा है, उस व्यक्ति को कहाँ से मोटिवेशन मिल रहा है कि वो अपने काम को कर रहा है, ठीक। तो ये तीन प्रमुख कारक बताए इन्होंने। इसके अलावा पार्सन्स ने जो सोशल एक्शन है इसके टाइप्स भी बताए। तो जैसे वेबर ने बताए थे कितने, चार टाइप, लेकिन पार्सन्स ने बताए तीन टाइप। सामाजिक क्रिया के कितने प्रकार बताए पार्सन्स ने? तीन प्रकार। कौन कौन से बताए? पहला बताया संज्ञानात्मक यानी कि कॉग्निटिव, कॉग्निटिव, ठीक है, कॉग्निटिव एक्शन या फिर ज्ञानात्मक आप कह सकते हो, ज्ञानात्मक कह लो या इसको संज्ञानात्मक कह लो। तो कॉग्निटिव एक्शन या फिर जो ज्ञानात्मक एक्शन है, इसमें क्या होता है कि जब हम अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए काम करते हैं, मतलब हमने देखा कि किन किन चीज़ों से हमारी आवश्यकताएं पूरी हो सकती हैं। जैसे कि आपकी नीड अभी क्या है, आपका उद्देश्य अभी क्या है, नेट क्वालिफाई करना, तो आपकी ये आवश्यकता है कि हमें कोई पढ़ाने वाला मिले। तो अब आप इधर उधर सर्च कर रहे हो, फिर आपको सपोज दैट कि मेरा चैनल मिल गया, तो आपको लग रहा है कि आपकी आवश्यकताएं यहाँ से पूरी हो सकती हैं, तो आप यहीं पे बैठ करके अच्छे से पढ़ाई करोगे, ठीक है। तो कॉग्निटिव एक्शन में वो चीज़ें आ जाएंगी जहाँ पे व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं को पूरा करता है, वो देखता है चीज़ों को, फिर सोच विचार करके वो एक्शन लेता है। तो यहाँ पे हो जाएगा पहला टाइप कॉग्निटिव एक्शन। दूसरा प्रकार बताया सामाजिक क्रिया का पार्सन्स ने, कैथेक्टिक एक्शन। कैथेक्टिक को आप हिंदी में कह सकते हो भाव, भावनात्मक या फिर भावात्मक, जो भी कह लो। तो ये भावनाओं के बेस पे होता है, तो भावात्मक क्रियाएं जहाँ पे हमारी फीलिंग्स आ जाती हैं, मतलब कि हम इंटरेक्शन कर रहे हैं तो अब हम ना तो उद्देश्य देख रहे हैं ना ही अपना फ़ायदा नुकसान देख रहे हैं, हमारी फीलिंग्स आ गई। जहाँ पे हमारी फीलिंग्स आ गई तो उसको पार्सन्स ने कहा भावात्मक। जैसे कि अगर हम किसी की मदद कर रहे हैं, किसी को हम बहुत ज़्यादा मानते हैं, किसी का बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, तो उसके लिए हम कोई चीज़ कार्य कर रहे हैं तो वहाँ पे हमारी फीलिंग्स जुड़ी हुई हैं। अगर हम किसी से बात कर रहे हैं, किसी से बहुत ज़्यादा इमोशनली अटैच फील कर रहे हैं, उससे बात कर रहे हैं, उसकी हेल्प कर रहे हैं या कुछ भी ऐसा जहाँ पे हमारी फीलिंग्स जुड़ जाएंगी, तो वहाँ पे आ जाएगा भावनात्मक एक्शन। थर्ड प्रकार पार्सन्स ने बताया है इवेल्युएटिव। इवेल्युएटिव या फिर आप कह लो मूल्यांकनात्मक, जहाँ पर हम इवेल्युएशन करते हैं, मूल्यांकन करते हैं कि हमने सोचा विचारा और फिर उसके आधार पर हम अपने काम को कर रहे हैं कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। मतलब हमारे लक्ष्य के अकॉर्डिंग क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है, और फिर जो हमारे दिमाग में आता है, जो भी हम सोच विचार करके जो काम करते हैं, तो वो थर्ड टाइप इन्होंने बताया मूल्यांकनात्मक में। तो सामाजिक क्रिया के तीन प्रकार, कॉग्निटिव, कैथेक्टिक और एवेल्युएटिव, यानी कि ज्ञानात्मक, भावात्मक और मूल्यांकनात्मक, ये प्रकार बताए पार्सन्स ने, ठीक। तो ये हो गया इनका सोशल एक्शन थियरी।
अब इन्होंने बताया कि जब व्यक्ति काम को करता है तो उसके सामने हमेशा दो ऑप्शन आ जाते हैं। वो दो ऑप्शन यानी कि दो विकल्प हमेशा ही व्यक्ति के सामने प्रेजेंट रहते हैं। उनको जो पर्सन है उसको दो में से किसी एक चीज़ को चूज़ करना होता है, या तो ये करो या फिर ये करो, या तो इसके अकॉर्डिंग काम करो या तो फिर उसके अकॉर्डिंग काम करो। तो ये जो दो ऑप्शन होते हैं यानी क्रिया करते समय मौजूद रहने वाले जो दो विकल्प होते हैं, जहाँ पे व्यक्ति को दुविधा उत्पन्न होती है कि वो किसका चुनाव करे, तो जो ये दुविधा है इसी को पार्सन्स ने कहा है पैटर्न वेरिएबल्स या दुभाग्य अनुभाग्यता। ठीक है, इसी को ये जो दुविधा है क्रिया करते समय कि हम किसका चयन करें, इसी को इन्होंने बोला पैटर्न वेरिएबल्स। तो कौन-कौन सी दुविधाएं हैं, तो पार्सन्स के अकॉर्डिंग पांच प्रकार के पैटर्न वेरिएबल्स यानी कि व्यक्ति को कार्य करते समय पांच प्रकार की दुविधाओं का सामना करना पड़ सकता है कि वो किसका चयन करे, इसका चयन करे या उसका चयन करे। तो हमेशा दो विकल्प रहते हैं। तो जो पहला विकल्प है उसमें जो दो ऑप्शन है कौन-कौन से रहते हैं, स्व बनाम सामूहिकता। पार्सन्स ने बताया कि स्व बनाम सामूहिकता में क्या होता है कि जब व्यक्ति क्रिया करता है तो उसके सामने ये चीज़, ये दुविधा रहती है कि वो जो उसको खुद समझ में आ रहा है उसके अकॉर्डिंग काम करे, या फिर जो समूह यानी कि जो समूह, जो समाज चाहता है उसके अकॉर्डिंग काम करे। मतलब वो अपनी सुने या फिर समाज की सुने, किसके अकॉर्डिंग काम करे। जैसे कि किसी अननोन पर्सन से आपको बात करनी है तो आप अपने मन में जो आ रहा है वैसे बात करो, या फिर जैसे समाज आपसे चाहता है, अपेक्षा करता है, आप उस समूह की धारणा को लेकर के बात करो। तो ये चीज़ उन्होंने बताई स्व बनाम सामूहिकता में। दूसरी दुविधा जो व्यक्ति को आ, सामना करना पड़ता है वो है भावात्मकता बनाम भावात्मक तटस्थता। आप किसी अननोन पर्सन से मिल रहे हो तो आपके सामने बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न रहता है कि आप उससे इमोशनली बात करो, इमोशनल होके, अटैचमेंट होके, या फिर आप उससे बिल्कुल इमोशनली ना रहो, बिल्कुल तटस्थ हो जाओ। मतलब आपको क्या शंका रहेगी कि अगर हम बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए यहाँ पे तो कहीं ये पर्सन हमको गलत ना समझ ले, कहीं ये पर्सन हमारा फ़ायदा ना उठा ले, और अगर हम बिल्कुल इमोशनल नहीं होके बिल्कुल प्रैक्टिकली बात कर रहे हैं तो कहीं ये पर्सन हमको जज ना करे, हमको गलत ना समझ ले। तो यहाँ भी व्यक्ति के सामने दुविधा रहती है कि वो, वो इमोशनली काम करे या फिर बिल्कुल भावनात्मक तटस्थता को अपनाए। थर्ड दुविधा पार्सन्स ने बताई सार्वभौमिकता बनाम विशेषीकरण या फिर विशेषवाद। ठीक है, सार्वभौमिकता बनाम विशेषीकरण। तो व्यक्ति किस चीज़ को देखे, जो सार्वभौमिक सत्य है या फिर जो एक पर्टिकुलर, एक विशेष परिस्थिति में जो चीज़ उत्पन्न हो रही है उसको देखे। कोई भी अननोन पर्सन है तो उसके बारे में एक होता है सार्वभौमिक सत्य कि हमको ये चीज़ माननी है, एक होता है उस पर्टिकुलर स्थिति में हमें क्या चीज़ दिखाई दे रही है। तो हम सार्वभौमिक सत्य को माने, सार्वभौमिकता को लेकर के साथ में चलें, या फिर हम जो पर्टिकुलर चीज़ हमें दिखाई दे रही है, जो विशेषीकरण है, उस चीज़ को माने। ये भी दुविधा रहती है। चौथा पैटर्न वेरिएबल पार्सन्स ने बताया प्रदर्शन बनाम गुण। अब हम गुण बनाम प्रदर्शन, यानी कि गुण कैसे होते हैं व्यक्ति के, अर्जित होते हैं, वो जो चीज़ें सीखता है। तो अब हम उसकी अर्जित विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए बात करें या फिर जो उसका हमें प्रदर्शित हो रहा है, जो उसका प्रदत्त गुण है। जैसे कि अर्जित विशेषताएं क्या हो गई, कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है तो अब हम उसके नॉलेज को ध्यान में रख के बात करें, या फिर प्रदत्त विशेषता क्या हो गई, उसकी जाति क्या है, वो किस धर्म से बिलोंग करता है, हम उस चीज़ को ध्यान में रख के वो बात करें। तो व्यक्ति के सामने ये भी बहुत बड़ी दुविधा रहती है कि वो किसी व्यक्ति के गुण को ध्यान में रखे या फिर जो उसकी अर्जित परिस्थिति, सॉरी, जो उसकी प्रदत्त परिस्थिति है, जो उसको जन्म से मिली हुई है, उसको ध्यान में रखते हुए बात करें। पांचवा पैटर्न वेरिएबल पार्सन्स ने बताया प्रसरण बनाम विशिष्टता, मतलब कि वो बिल्कुल खो जाए परिस्थितियों में या फिर जो उसका पर्टिकुलर गुण है उस चीज़ को बनाए रखे। तो ये पांच जो दुविधाएं हैं ये कार्य करते समय व्यक्ति को हमेशा सामना करना पड़ता है इनका, और इनमें से किसी एक चीज़ का व्यक्ति को चयन करना पड़ता है। तो पैटर्न वेरिएबल समझ में आ गया सबको। अब समझते हैं सामाजिक व्यवस्था सिद्धांत जो कि पार्सन्स ने दिया है। पार्सन्स ने सामाजिक व्यवस्था सिद्धांत में समय स्थितिकी को बहुत इंपॉर्टेंस दी है, होमोस्टैटिस, इस चीज़ को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है। इनका मानना था कि जो सामाजिक व्यवस्था है ये एक तरीके का गतिशील संतुलन है, मतलब कि इसमें गति भी होती है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल स्थिर रहता है, थोड़ा-थोड़ा चेंजेस भी होते रहते हैं, लेकिन फिर भी इसमें संतुलन बना रहता है। इसके जो सामाजिक व्यवस्था के जो अलग-अलग भाग हैं, जो विविध इकाइयाँ हैं, इनमें संतुलन बना रहता है। तो इसी को इन्होंने कहा कि सामाजिक व्यवस्था जो है ये गतिशील संतुलन है। ये जो संतुलन है ये क्यों बना रहता है, इसमें मुख्य भूमिका होती है हमारे साझागत मूल्यों की। किसकी? हमारे साझागत मूल्य, जो कि हम पीढ़ी दर पीढ़ी समाजीकरण के द्वारा, हमारी फैमिली के द्वारा हम उनको सीखते हैं। हमारे जो मानवीय वैल्यूज़ हैं, जो जिनको पूरी सोसाइटी मानती है, तो इन साझागत मूल्यों के द्वारा ही सामाजिक व्यवस्था बनी रहती है। जैसे कि हमारे समाज में, भारतीय समाज में कुछ ऐसे वैल्यूज़ हैं, जैसे बड़े बुजुर्गों का सम्मान करना और आ, मतलब कि परिवार में रहना, परिवार की बातों को मानना, ये सारी चीज़ें हमें बचपन से सिखाई जाती हैं। तो ये जो साझागत मूल्य हैं ये सामाजिक व्यवस्था में संतुलन को बनाए रखते हैं। थोड़ा बहुत चेंजेस तो होते हैं लेकिन इसमें संतुलन बना रहता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि अचानक से कोई चीज़ हो जाती है, कोई व्यक्ति अचानक से कोई भी एक्शन कर देता है जिससे कि जो व्यवस्था का संतुलन है वो चीज़ बिगड़ जाती है। तो उसको उन्होंने कहा विचलन या फिर एनोमी। पार्सन्स के अकॉर्डिंग किसी कर्ता का ऐसा व्यवहार जो सामाजिक संतुलन को बिगाड़ के रख देता है उसको हम विचलन की श्रेणी में रखेंगे। और पार्सन्स ने कहा था कि विचलन को प्रारंभ होने पर ही, शुरू में ही उसका दमन कर देना चाहिए। इनका मानना था कि जो विपथगामी प्रवृत्तियां हैं उनको शुरू में ही कुचल देना चाहिए, क्योंकि बाद में फिर ये चीज़ें बहुत दिक्कत करती हैं। तो अपने सामाजिक व्यवस्था सिद्धांत में इन्होंने बताया कि सामाजिक व्यवस्था के चार भाग होते हैं। कौन-कौन से भाग? तो सामाजिक व्यवस्था का पहला भाग इन्होंने बताया सामाजिक व्यवस्था। सामाजिक व्यवस्था में पहला भाग कौन सा है? सामाजिक व्यवस्था। सामाजिक व्यवस्था में कौन-कौन सी चीज़ें आ जाएंगी? आ, जैसे कि परिवार हो गया, विवाह, नातेदारी, ये सब सामाजिक व्यवस्था के भाग हो जाएंगे। दूसरी चीज़ है व्यवस्था का जो सिद्धांत है, इसमें उन्होंने बताया दूसरा भाग है सांस्कृतिक व्यवस्था। सांस्कृतिक व्यवस्था में क्या होगा? कल्चर आ जाएगा। कल्चर के थ्रू व्यक्ति को मूल्य दिए जाएंगे, संस्कार दिए जाएंगे, उसको प्रतिमानों का ज्ञान कराया जाएगा। तो दूसरी व्यवस्था है सांस्कृतिक व्यवस्था। तीसरी व्यवस्था सामाजिक व्यवस्था का जो अनिवार्य भाग है वो है व्यक्तित्व व्यवस्था। व्यक्तित्व व्यवस्था में जो व्यक्ति का पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, व्यक्ति का व्यक्तित्व का विकास किस तरीके से होता है, समाजीकरण वगैरह, ये सारी चीज़ें व्यक्तित्व व्यवस्था में आ जाएंगी। चौथा भाग बताया पार्सन्स ने जैविकीय व्यवस्था। जैविकीय व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य होता है कि व्यक्ति को गोल ओरिएंटेड बनाना, व्यक्ति को उद्देश्य प्राप्ति के लिए तत्पर बनाना। अब इसमें उद्देश्य प्राप्ति में इन्होंने बताया है कि गोल कहाँ से आते हैं, आर्थिक, जो आर्थिक कारक हैं।
इनको इन्होंने शामिल किया ये चौथी व्यवस्था जैविकीय व्यवस्था में। तो जितने भी आर्थिक आवश्यकताएं हैं, जितने भी आर्थिक गोल्स हैं, इकोनॉमिक अचीवमेंट है, वो सारे के सारे जैविकीय व्यवस्था में आएंगे। तो ये जो चार व्यवस्थाएं हैं, सामाजिक, सांस्कृतिक, व्यक्तित्व और जैविकीय व्यवस्था, इनमें संतुलन बना रहता है। नहीं तो फिर अगर कोई चीज़ की अधिकता हो जाएगी और कोई चीज़ कम हो जाएगी तो फिर वो गड़बड़ हो जाएगा। कभी-कभी व्यक्ति व्यक्तित्व को इम्पोर्टेंस देने लगता है, बाकी तीन को इग्नोर करता है। कभी-कभी वो सिर्फ आर्थिक व्यवस्था को इम्पोर्टेंस देता है, यानी जैविकीय व्यवस्था को, बाकी इन तीनों को इग्नोर करता है। तो इससे विचलनकारी प्रवृत्तियाँ आती हैं। तो इन चारों व्यवस्थाओं में यानी सामाजिक, सांस्कृतिक, व्यक्तित्व और जैविकीय व्यवस्था में संतुलन बना रहना बहुत अनिवार्य है अकॉर्डिंग टू पार्सन्स। सबसे लास्ट चीज़ जो पार्सन्स में हम पढ़ेंगे वो है AIGL model. AIGL model क्या है? जैसे मैंने कहा कि पार्सन्स ने कहा था कि संतुलन बना रहना बहुत ज़रूरी है। तो संतुलन बनाए रखने के लिए और कोई भी सामाजिक व्यवस्था लंबे समय तक टिकी रहे, बनी रहे, स्थिर रहे, इसके लिए ज़रूरी है कि कुछ शर्तें पूरी करनी पड़ती हैं उस व्यवस्था को, उस सभ्यता को, उस संस्कृति को। तो कौन-कौन सी शर्तें हैं? कुछ अनिवार्य शर्तें हैं जिनको पार्सन्स ने नाम दिया प्रकार्यात्मक पूर्वावश्यकताएं। क्या नाम दिया? प्रकार्यात्मक पूर्वावश्यकताएं। और जिसको इन्होंने समझाया कैसे है? तो समझाया है पार्सन्स ने AIGL model के थ्रू। AIGL model ये इन्होंने बताया और इसके थ्रू इन्होंने कहा कि समाज की कुछ प्रकारात्मक पूर्वावश्यकताएं, मतलब कि समाज को बने रहने के लिए कुछ ज़रूरतें हैं जो कि समाज अगर पूरी करता है तभी जाकर के वो समाज बना रहता है। तो कौन-कौन सी प्रकारात्मक पूर्वावश्यकताएं हैं? तो पार्सन्स ने कहा कि किसी भी समाज को बने रहने के लिए हम क्या क्या चीज़ें करनी पड़ेंगी? एडॉप्टेशन करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, गोल ओरिएंटेड होना पड़ेगा और लेटेंसी अपनानी पड़ेगी। तो इसको उन्होंने चार भागों में डिवाइड किया AIGL model के थ्रू। ए फॉर एडॉप्टेशन यानी कि अनुकूलन हमें करना पड़ेगा। अगर कोई भी समाज है और वो अनुकूलन नहीं करता है, अनुकूलन का मतलब है कि टाइम टू टाइम थोड़ा सा लचीलापन होना चाहिए, टाइम टू टाइम थोड़ा सा चेंजेस होने के लिए उसमें संभावना होनी चाहिए। जैसे पहले क्या था, संयुक्त परिवार प्रथा थी और महिलाओं को ज़्यादा काम करने की इतना नहीं माना जाता था। लेकिन अगर हमारा समाज लचीला नहीं होता तो फिर ये व्यवस्था टूट जाती। महिलाएं अभी देखो कितना काम कर रही हैं और थोड़ा सा संयुक्त परिवारों से थोड़ा सा लोग बिखर के एकाकी परिवारों में जा रहे हैं, लेकिन ये व्यवस्था टूटी नहीं। क्यों? क्योंकि इसमें एडॉप्टेशन था, इसने खुद को जो नए परिवर्तन थे उनके अनुरूप ढाल लिया। तो पहली चीज़ है किसी भी समाज की कि इसमें अनुकूलन की व्यवस्था होनी चाहिए।
दूसरी चीज़ क्या है, इंटीग्रेशन होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि नए नए परिवर्तन हो रहे हैं तो बिल्कुल समाज को तोड़ के रख दें, तो इंटीग्रेशन होना चाहिए, एकीकरण बनाए रखना चाहिए। कोई भी चीज़ हो रही है तो वो वहीं तक स्वीकार करो जहाँ तक कि सामाजिक व्यवस्था को वो चीज़ तोड़े ना, अन्यथा फिर वो एकीकरण को भंग करेगी। तो सभी इकाइयों को समाहित करके एक जगह पे एकीकृत करके रखना, ये भी किसी भी समाज की बहुत अनिवार्य आवश्यकता होती है। फिर तीसरी चीज़ बताई जी यानी कि गोल। गोल यानी कि हमारे जो आर्थिक उद्देश्य होते हैं उनको पूरा करने के लिए जो हमारी संस्थाएं होती हैं, आर्थिक संस्थाएं, वो कार्य करती हैं, क्योंकि अगर ये कार्य नहीं करेंगी तो भैया धन नहीं होगा, तो काफ़ी सारी चीज़ें हमारी रुक जाएंगी। तो आर्थिक व्यवस्था भी बहुत ज़रूरी है, गोल ओरिएंटेड होना भी बहुत ज़रूरी है। लास्ट चीज़ है लेटेंसी यानी कि तनाव नियंत्रण। कभी-कभी समाज में क्या हो जाता है कि व्यक्ति बहुत अधिक परेशान हो जाता है, उसकी आवश्यकताएं नहीं पूरी हो रही हैं, उसको उसके उद्देश्यों की प्राप्ति नहीं हो रही है, तो उस टाइम पे उसको तनाव होता है। तो इस तनाव से बचाने का कार्य करते हैं जो हमारे टाइम टू टाइम फेस्टिवल्स होते रहते हैं, टाइम टू टाइम जो चीज़ें होती रहती हैं, छोटी-छोटी गीत संगीत और कुछ भी हमारे जो लोक नृत्य वगैरह हैं, जो हमारे सांस्कृतिक चीज़ें हैं, वो इस तनाव को इस तनाव को मैनेज करने का काम करती हैं। ठीक है, तो ये चार चीज़ें इन्होंने बताई कि अगर समाज में होंगी तो वो विघटित नहीं होगा, वो लंबे समय तक बना रहेगा। इसके अलावा पार्सन्स ने स्ट्रेटिफिकेशन पे भी अपने व्यूज़ दिए हैं। तो चूंकि जो पार्सन्स थे ये थे आपके संरचनात्मक प्रकार्यवादी, और जितने भी प्रकार्यवादी होते हैं उन सभी का मानना होता है कि समाज में जो भी है सब कुछ अच्छा अच्छा है, कुछ भी बुरा नहीं है, उसका कुछ ना कुछ योगदान अवश्य ही है। तो पार्सन्स ने भी माना कि जो स्ट्रेटिफिकेशन है इसका कुछ ना कुछ योगदान ज़रूर ही है, ये समाज को बनाए रखने में, इसकी व्यवस्था को बनाए रखने में, संतुलन को बनाए रखने में अनिवार्यतः अपनी भूमिका निभाता है। तो ये कुछ चीज़ें थी, इंपॉर्टेंस थी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे ही पढ़ते रहिए, अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते रहिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.